हेलो बच्चों, welcome to our school Kids आज हम सीखने वाले हैं multiply in one minute by Vedic maths. Vedic maths के द्वारा सिखाए गए कुछ मेथड्स हैं जिसमें हम मल्टीप्लाई जो है वन मिनट में करना सीखेंगे। फर्स्ट जो है इसमें हमें to multiply a two digit number by another two digit number. सबसे पहले यहाँ पे हम दो डिजिट नंबर को दो डिजिट नंबर से मल्टीप्लाई करना सीखेंगे। इसमें जो टाइप वन है उसमें कुछ कंडीशंस हैं हमारे पास। Same digit at tens place and five should be at unit place. हमारे पास जो टेंस प्लेस है वहाँ पे सेम डिजिट होनी चाहिए और फाइव जो है यूनिट प्लेस पे होना चाहिए। यहाँ अगर आप देखेंगे तो आपको दिख रहा है कि जो हमारे पास है twenty five multiply twenty five, okay. हमने कंडीशन रखी थी कि हमारे पास यूनिट प्लेस पे फाइव होना चाहिए, तो यहाँ पे आपको यूनिट प्लेस पे दोनों डिजिट में आपको दिख रहा है फाइव है। और दूसरी कंडीशन हमने कही थी कि हमारे पास जो है टेंस प्लेस जो है वहाँ पे कोई भी सेम डिजिट होनी चाहिए, तो हमने यहाँ पे दोनों में टू रखा है, ओके, दोनों में सेम डिजिट है टू टू। अब हम इसे कैसे ओनली वन मिनट में इसको मल्टीप्लाई करेंगे वो हम सीखते हैं। हमें पता है फाइव फाइव क्या ट्वेंटी फाइव होता है। हमने पहले यहाँ से जो यूनिट डिजिट है उसको ले लिया और उसे मल्टीप्लाई कर दिया, फाइव मल्टीप्लाई फाइव, इसलिए हमारा आया ट्वेंटी फाइव, ओके। अब सेकंड स्टेप, सेकंड स्टेप में हमने हमारे पास यहाँ टेंस प्लेस पे जो डिजिट है वो है टू, टेंस प्लेस में दोनों में टू डिजिट है, ओके, टू है, तो हमने क्या किया यहाँ पे टू प्लस वन, हमारे को जो भी डिजिट दी है उसमें हमें प्लस वन कर लेना है, तो हमने यहाँ पे टू में प्लस वन किया तो हमारे पास आया थ्री, ओके। जब हमारे पास यहाँ थ्री आया तो अब हम क्या करेंगे बच्चों कि अब हम ये जो हमारे पास टू है यूनिट टेंस प्लेस पे, उस टू के साथ थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे, तो टू थ्री जहाँ हमारा आंसर आया सिक्स, तो इस प्रकार हमारा आंसर आ गया twenty five multiply twenty five, इसलिए six two five, okay, six hundred twenty five, okay. तो इस प्रकार ये मल्टीप्लाई हमने जो है ओनली वन मिनट में किया, ओके। ऐसे ही अगर आप हम सेकंड एक और सम देखते हैं। अभी हमारी पहली कंडीशन है कि हमारे पास यूनिट प्लेस पे होना चाहिए फाइव, तो यहाँ पे हमारे यूनिट प्लेस पे फाइव है, ओके। सेकंड कंडीशन है कि हमारे पास जो टेंस डिजिट है उसमें कोई भी सेम नंबर लेना है, तो हमने सेम नंबर लिया थ्री थ्री।
ओके, अभी हम करेंगे thirty five multiply thirty five. तो हमने जब पहला यूनिट प्लेस की डिजिट को मल्टीप्लाई किया फाइव मल्टीप्लाई फाइव, तो हमें पता है हमारा आया ट्वेंटी फाइव। अब हमने टेंस प्लेस की डिजिट को लिया, टेंस प्लेस की डिजिट पे हमारे पास है थ्री। ओके, तो हमने थ्री प्लस वन किया, कोई भी जो भी हमें टेंस प्लेस पे डिजिट दी है उसमें हमें प्लस वन करना है। तो हमने थ्री प्लस वन किया तो हमें मिला four. Okay, three plus one हमें मिला फोर। तो अब हम क्या करेंगे, जो ये टेंस प्लेस पे थ्री है उसको इस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, तो थ्री मल्टीप्लाई फोर हमारा आया twelve. Okay, three multiply four हमारे पास आया ट्वेल्व। तो इस प्रकार जो thirty five multiply thirty five का आंसर हमारे पास आ गया one two two five. Okay, ये हमारा आंसर है thirty five multiply thirty five means one two two five, only multiply of two digit in one minute. Okay, अभी थर्ड जो मल्टीप्लाई है वो हम करेंगे forty five multiply forty five. तो इसमें भी हमने वही किया है, हमने टेन वंस प्लेस पे जो है फाइव रखा है और वंस प्लेस पे हमने फाइव रखा है, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। ओके, और टेंस प्लेस पे हमने जो हमारे पास है फोर, तो फोर में हमने प्लस वन किया तो हमारे पास आया फाइव। ओके, तो फोर फाइव जा हमारे पास आया ट्वेंटी। तो अभी जो है हमारे पास आंसर आ गया forty five multiply forty five, इसलिए टू जीरो टू फाइव। तो इस प्रकार हम जो है ओनली वन minute में जो है कोई भी दो डिजिट का मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो बच्चों जो यहाँ पे मैंने ये पूरा इलस्ट्रेशन भी आपको दिया है और कुछ सेल्फ प्रैक्टिस के लिए आपको सम्स भी दिए हैं जो आपको अपने आप करने हैं। तो बच्चों ये आपको समझ में आया होगा बच्चों। Thank you, have a nice day.